जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाड और लाडलियों सभी का, जिनका पेपर हो गया है, जिनका पेपर होने वाला है। पहले तो जिनका पेपर होने वाला है उनके लिए वीडियो नहीं है, जिनका पेपर हो गया है उनके लिए वीडियो है। जिन बच्चों का पेपर हो गया, जिनको लगता है कि उनकी कट ऑफ के अनुसार वो फिजिकल के लिए क्वालिफाई होंगे और मेडिकल के लिए क्वालिफाई होंगे, तो सबसे बड़ी जो टेंशन रहती है, क्योंकि अभी भी मेरे पास में जिन बच्चों का पेपर नहीं हुआ उनमें से भी कुछ बच्चे मेडिकल के लिए आते हैं अकेडमी की, सर मेरा ये पॉइंट है, मैं तैयारी करूं या ना करूं। और जिन बच्चों ने पेपर दे लिया है उनके भी ये सबसे बड़ी समस्या रहती है कि सर मैं मेडिकली रूप से फिट हूं या नहीं हूं, क्या पता अंतिम में जाकर मेडिकल में बाहर हो जाऊं तो फिर क्या करूंगा। ये सबसे बड़ी समस्या रहती है। कुछ बच्चों को ये भी नहीं पता कि मेडिकल में क्या चेक होता है, क्या चेक नहीं होता, Army और SSC GD के मेडिकल में कितना अंतर है। ये भी साथ में कुछ ऐसे बच्चे भी है जिनका नंबर बहुत अच्छे हैं लेकिन उनको कुछ ना कुछ मेडिकली प्रॉब्लम है, तो वो अपना लास्ट तक समय इसमें व्यतीत कर देते हैं, दूसरे एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर पाते इस भ्रम में कि मेरा SSC GD में हो जाएगा। तो उसी के लिए वीडियो लाड लो। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें होता क्या क्या है, कि आपका मेडिकल में क्या क्या चेक होता है, स्पेशली SSC GD में, ठीक है, क्या क्या चेक होगा उसके बारे में बता दूं। तो चलिए लाड लो, पेपर हो गया है, जिनके नंबर अच्छे हैं। अब आगे आप सबको पता है पहले फिजिकल होना है, तो मैं आपको बता दूं फ़िज़िकल बैच भी शुरू हो गए। जितने भी बच्चे हैं जो SSC GD वाले जो फिजिकल के लिए अकेडमी आना चाहते हैं वो आ सकते हैं। SSC GD का फ़िज़िकल बैच एक फरवरी से स्टार्ट है, तो जो भी बच्चा आना चाहता है आ सकता है फिजिकल के लिए। तो जो बच्चा फिजिकल के लिए आएगा उसका मेडिकल ऑटोमेटिकली हो जाएगा। और जिन बच्चों का हाँ मेडिकल कराना है तो मैं आपको बता दूं पंद्रह फरवरी से मेडिकल बैच शुरू होंगे। जिनको भी मेडिकल कराना उनका संपूर्ण मेडिकल किया जाएगा। उसके लिए रजिस्ट्रेशन जो नंबर दिया हुआ है इस पे आपको नीचे दिया हुआ है उस पर रजिस्टर कराना होगा अपना नाम, कहां से हैं आप और किस डेट को आएंगे। पंद्रह फरवरी से फिर लगातार चलता रहेगा। जिन भी बच्चों को मेडिकल में प्रॉब्लम है वो अपना पूरा मेडिकल करा सकते हैं अकेडमी आके, ठीक है। जो फिजिकल के लिए आ रहे हैं उनका तो ऑटोमेटिकली ही मेडिकल हो जाएगा, जिन बच्चों जो SSC GD के आ रहे हैं उनका। अब देखिए मेडिकल में क्या क्या चेक होगा, फुल मेडिकल टेस्ट क्या क्या है, चलिए बताता हूं मैं आपको। सबसे पहले तो आप सबने देखा होगा, जैसे जो कोई भी बच्चा, बहुत कम ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अब तक कोई मेडिकल बेच के बारे में जिनको जानकारी नहीं है कि किस प्रकार से मेडिकल होता है इसके बारे में। सबसे पहला जो टेस्ट होता है लाडलो होता है सीबीसी टेस्ट, यानी आपका ब्लड का जो सैंपल लिया जाता है उससे टेस्ट होते हैं, उससे काफी टेस्ट होते हैं सीबीसी से, ध्यान रखना। इससे लगभग लगभग ब्लड के जो भी टेस्ट होते हैं सीबीसी में आ जाते हैं। ये एक टेस्ट होता है वो आपका जब पहले ओवरऑल ऊपर से बॉडी चेक कर ली जाएगी, वो तो सभी को पता है, पहले तो ऊपर से बॉडी चेक कर रहे हैं, आपके कहीं टूट फाट तो नहीं है शरीर में, कुछ हड्डी तो टूटी हुई नहीं है। उसके बाद में जो सबसे पहले टेस्ट होगा वो होगा ब्लड टेस्ट। ब्लड टेस्ट में कई टेस्ट होंगे, ध्यान रखना, जैसे हीमोग्लोबिन कितना है, पूरी की पूरी चीजें डब्ल्यूबीसी कितनी है, सारी की सारी चीजें इसी में चेक हो जाएगी। एक ब्लड टेस्ट होगा आपका सबसे पहले। उसके बाद में ईसीजी होगा, जिससे आपके हृदय की जो हार्ट बीट है वो कैसी है, आपके हृदय में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, आपके श्वास लेने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, या आपकी हार्ट बीट के बारे में, ठीक है। ये ईसीजी भी अब ऐड कर दिया गया है, ईसीजी भी होगा, या आप पहले भी करा सकते हैं, ध्यान रखना। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो वो पहले भी चेक करा सकता है, हृदय की जो गति होती है उसको भी, ठीक है। ईसीजी होगा। उसके बाद में एक्सरे, ध्यान रखना एक्सरे अब दोनों साइड का होता है, एक होगा बैक का जिसमें आपकी बैकबोन यानी जो रीढ़ की हड्डी है उसके लिए होगा, दूसरा होगा चेस्ट यानी जो ये आपको सामने दिख रहा है कि आपकी आगे की जो ये जो पांसलियां इनका भी दोनों साइड का होता है। पहले आपको खड़ा करके पीछे का करेंगे फिर आगे का। बैकबोन को पहले ऐसे नीचे झुका के चेक करते थे, लेकिन आजकल अक्सरा करते हैं उनका, तो आप ये पहले भी करा सकते हैं। अगर आप ये सारा मेडिकल कराना चाहते हो तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर लेना। पंद्रह फरवरी से मेडिकल बैच स्टार्ट है, तो सिर्फ अगर आप केवल मेडिकल के लिए आना चाहते हो तो मेडिकल करा के भी जा सकते हो लाडलो। इसका जो चार्ज है वो भी आपको बता दिया जाएगा। हाँ, फ्री नहीं है, ये ध्यान रखना, क्योंकि लगभग इसमें दस जांचें हैं और वो सारी की सारी जांचें पेड है, ठीक है। तो हमारी तरफ से जो ओवरऑल आपका देखा जाएगा कि आप मेडिकल फिट है नहीं, लेकिन हाँ इसकी गारंटी है कि अगर आपको हमने बोल दिया कि आपको मेडिकल फिट है SSC में तो फिर फिट हो। अगर आपको बोल दिया ये प्रॉब्लम है तो वो प्रॉब्लम आगे भी आपको फेस होगी, तो उसके बजाय आप दूसरी तैयारी भी कर सकते हो, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट गारंटी, अगर आपको बोल दिया फिट तो फिट, फिर आपको कोई चेक कर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पंद्रह फरवरी से स्टार्ट होगा ये, ठीक है। दोनों साइड का आपका एक्सरे होगा अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है तो। इसके बाद में यूरिन टेस्ट, ठीक है। यूरिन टेस्ट में एक बहुत सारे बच्चे गलती कर देते हैं, जब भी उनको यूरिन टेस्ट के लिए डब्बी दी जाती है वो क्या करते हैं, जाते हैं जैसे टॉयलेट आता पहला टॉयलेट डाल देते हैं। कभी भी ऐसा नहीं करना। यूरिन टेस्ट के लिए जब भी सैंपल देना है थोड़ा सा टॉयलेट नीचे गिरने के बाद उस डब्बी में टॉयलेट डालना है, ठीक है, ऐसा करना है। बहुत सारे बच्चे ऐसी गलती करते थे जिसकी वजह से उनको मेडिकल में प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो आप इस मेडिकल की प्रॉब्लम से दूर रहने के लिए जो मैं बात बता रहा हूँ इसको पूरा फोकस करना। थोड़ा सा ब्लड, थोड़ा सा यूरिन नीचे गिरने के बाद में फिर यूरिन उस सैंपल में देना है और फिर वो टेस्ट हो जाएगा कि आपकी शुगर उगर ऐसा तो कुछ नहीं है, कोई बीमारी तो नहीं है, आपकी किडनी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। यूरिन टेस्ट से ये भी पता हो जाएगा। अगला होगा आपका ब्लड प्रेशर यानी बीपी। आपका ब्लड प्रेशर कैसा है ये भी चेक होता है, ध्यान रखना। कुछ बच्चे वहां घबरा जाते हैं जिसकी वजह से उनका दो से तीन बार चार बार चेक किया जाता है। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, नॉर्मल इंसान का ब्लड प्रेशर सही होता है। और जो भी बच्चा पांच किलोमीटर की रनिंग कर देता है चौबीस मिनट में, तो इसका मतलब उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है ब्लड प्रेशर की, तो आपको इसमें लोड लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी रनिंग अच्छी है तो ब्लड प्रेशर भी आपका ठीक है, क्योंकि जिनका ब्लड प्रेशर ज्यादा होता है वो ज्यादा दूर तक रनिंग नहीं कर पाते, ठीक है। तो इसलिए वहां घबराना नहीं है। बहुत सारे बच्चों को देखा वहां हड़बड़ाहटी में करते रहते हैं, उनका ब्लड प्रेशर हर बार हाई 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 आता है, क्यों? उनके घबराहट होती है अंदर। आपको ऐसा नहीं करना है, घबराने की जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल स्वस्थ है, इसीलिए आप कहीं मेडिकल कहीं वो भर्ती नहीं है कहीं पे भी हॉस्पिटल में, इसलिए अपने आप को स्वस्थ मानना है। उससे अगला यानी आपकी कोई हड्डी में फ्रैक्चर तो नहीं है, यानी अगर आपकी कहीं से भी कोई हड्डी टूटी हुई हुई या फ्रैक्चर हुआ तो उसका पॉइंट। हाँ, कुछ सारे बच्चे ऐसे बोलते हैं जैसे कईयों के क्या होता है स्किन में कुछ प्रॉब्लम होती है। देखो स्किन की प्रॉब्लम SSC GD में ज्यादा क्रिएट नहीं होती है। अगर आपका पहले मान लो कोई ऑपरेशन हुआ है जिसकी वजह से आपके वहां पे स्ट्रेच मार्क आ रखे हैं, उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपकी बॉडी में कहीं पे भी स्ट्रेच मार्क का कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं हाथ जला हुआ है कोई प्रॉब्लम नहीं है। ध्यान रखना आपकी हड्डी में कोई टूट फाट नहीं होनी चाहिए। अगर आपके बचपन में कोई हड्डी में टूट फाट हुई है, बाद में आप ठीक हो गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आप ऑपरेशन हो रखा, आप अभी आप स्वस्थ हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन चीजों का पूरा ध्यान रखिए। बहुत सारे बच्चे इनको लेके भी जैसे हल्का फुल्का कहीं हाथ में कट भी लग गया तो जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ मेरी उंगली में देखिए इस प्रकार का अगर आपके कट भी है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बस ये कि आपकी जो बॉडी है वो पूरी सही तरीके से होनी चाहिए, कोई टूट फाट कोई ज्यादा ही ना हो कि जिसकी वजह से आपकी जो कार्य क्षमता वो प्रभावित हो, ठीक है। अगर आपकी स्किन में कोई प्रॉब्लम हो रही है, कहीं जला है, दाग है, धब्बा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके इतना बड़ा कोई मार्क नहीं है। स्किन में अगर ज्यादा ही आपके जो व्हाइट होते हैं पॉइंट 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 पॉइंट, वैसी कंडीशन आने पे आपको एमएच मिल सकता है और उसको भी आप ठीक करा सकते हो, समझ गए। लेकिन अगर हड्डियों में कहीं फ्रैक्चर है या टूट फाट है तो उस कंडीशन में आपको बाहर कर दिया जा सकता है, क्योंकि हड्डियां अच्छे तरीके से वहां पर चेक होगी। लाडलो इस बात का ध्यान रखिए। कलर ब्लाइंडनेस, ये तो सबसे भारी टेस्ट है, आप सभी को पता है। जिसको कलर विजन की प्रॉब्लम होती है उसको तो फोर्स की तैयारी करनी ही नहीं चाहिए। अगर आपको है, एक तो ये आनुवंशिक होता है, और अगर आपको है तो आपको फोर्स की तैयारी नहीं करनी चाहिए। जिसमें वो क्या करता है, हरा और रेड कलर में पता नहीं कर पाता है। तो इसके लिए एक बुक आती है, आपने चेक कर लिया होगा, नहीं किया तो आप करा सकते हैं चेक, जब अकेडमी आओगे तब कर देंगे, ठीक है। ये तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें अगर पॉइंट है तो मतलब बाहर ही है, उसको फिर फोर्स की तैयारी नहीं करनी चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट। इससे अगला है एयर प्रॉब्लम, यानी कान में, कान में देखो दो तीन प्रकार की परेशानी होती है कान में। एक तो होते हैं व्हाइट व्हाइट धब्बे, दूसरा एक आपने सुना होगा कि पर्दे में छेद, तो पर्दे में कोई छेद वेद नहीं होता, लेकिन हाँ हल्का सा कुछ जिसके कान से वो कचरा बाहर निकलता है वो, इसलिए कान की सफाई करा के ही जाना। कान के साथ साथ एक चीज और बता दूं, जैसे आपके नाक में होता है डीएनएस का टेस्ट, वो भी होता है, ध्यान रखना। उसमें क्या है कि नाक की हड्डी टेढ़ी मेढ़ी होती है, उसको ठीक ही करा सकते हो। एक होते हैं फिमोसिस, इसमें मैंने प्राइवेट पार्ट्स के नहीं डाले हैं क्योंकि ये कॉमन वीडियो है। लड़कियों के लिए एक स्पेशली बता दूं, लड़कियों को सबसे ज्यादा जो पॉइंट मिलते हैं ना वो मिलते हैं हीमोग्लोबिन की कमी के कारण, यानी आयरन की कमी के कारण। तो लड़कियों को गाजर वाजर ज्यादा खाते रहना चाहिए, क्योंकि उनके जो पीरियड्स टाइम में ब्लड शरीर से बाहर निकलता है तो उसमें क्या होता है, हीमोग्लोबिन की जो कमी आती रहती है उनके शरीर में ज्यादा। मैंने अक्सर देखा है कि SSC GD में लड़कियों में जो ब्लड टेस्ट में सबसे ज्यादा पॉइंट मिलता है वो हीमोग्लोबिन का ही मिलता है, इसलिए आपको उसको मेंटेन करके रखना है, पालक वालक इसी से खाते रहना है, ठीक है। अब एक फिमोसिस होता है जिसमें जो लिंग के ऊपर की त्वचा है वो नीचे नहीं जाती है, ये भी आपने देखा होगा, फिमोसिस जिसको बोलते हैं। तो वो छोटा सा ऑपरेशन होता है, उसका केवल दो एक हजार रुपया खर्चा, उसको ठीक करा सकते हो आप। टेस्टिस के बारे में मैंने एक बार पहले पूरा वीडियो बना रखा है, उसको देख लीजिए अगर आपके टेस्टिस में वो प्रॉब्लम है तो। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो चेक होते हैं, ठीक है। <coughs> घबराने की जरूरत नहीं है, आपको परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप मेडिकल के लिए हम आपके साथ खड़े हैं, तो आप 15 फरवरी से अगर आप मेडिकल कराना चाहते हो आप आ सकते हो, दिए गए नंबर पर कॉल कर लेना, आपको इसका चार्ज भी पहले बता दिया जाएगा। उसके बाद में आपकी पूरी की पूरी मेडिकल जांच की जाएगी, क्योंकि इसमें 10 से 12 जांचें हैं। बाकी ओवरऑल आपकी बॉडी फिटनेस भी बता दी जाएगी कि आपको इस प्रकार का पॉइंट मिल सकता है। फायदा इससे यह है कि लगभग अभी आपके पास में 3 महीने का समय रहेगा, क्योंकि बीच में फिजिकल होना फिर मेडिकल होना है, तो आपके पास में तीन साढ़े तीन महीने का समय है। अगर आप पहले से मेडिकल करा लेते हैं तो आपको फायदा ये होगा कि आप आने वाले जो एग्जाम है या जब SSC GD का सॉरी मेडिकल होगा तब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, कोई प्रॉब्लम भी होगी तो तब तक आप ठीक करा सकते हो। समझे बात को? चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।